दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं क्लास टेंथ के मैथ का चैप्टर तीसरा, ठीक है, जिसका नाम है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, ठीक है। तो इसी का प्रश्नावली तीन दशमलव पाँच को सॉल्व करेंगे। और एक चीज़ इसमें और कि ये जो वीडियो है ये इसका part 2 है, ठीक है, जिसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर से सॉल्व करेंगे और part 1 में हमने एक से लेकर तीन तक सॉल्व कर दिया था, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। तो यहाँ पर आपको अगर देखेंगे तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है, तीन तक हमने सॉल्व कर दिया था। अब इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तथा इस वीडियो के एंड में भी आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में क्या दिया है कि निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरण के युग्म बनाइए और उनके हल बीजगणितीय विधि से हल करना है। देखिए इसके तीन विधि होती है, एक होता है प्रतिस्थापन विधि, विलोपन विधि और तीसरा वज्र गुणन विधि, ठीक है। तो आपको जो आसान लगे उससे हम हल कर देंगे, ठीक है, और इसमें कुछ भी नहीं करना है और इसका हमें समीकरण बनाना है। तो देखिए समीकरण कैसे बनाते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारा है क्वेश्चन नंबर चार के फर्स्ट, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर चार में टोटल फाइव क्वेश्चन है, जिसमें ये फर्स्ट वाला यहाँ पर हमने नोट कर लिया है, ठीक है। देखिए ऐसे क्वेश्चन को ये देखिए कहानी टाइप में काफ़ी बड़ा कर दिया है, ठीक है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन को हल करने का एकदम आसान तरीका क्या है कि सबसे पहले इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे, ठीक है। तो कुछ लोग तो पढ़े भी होंगे, उनको नहीं समझ में आएगा। देखिए इस क्वेश्चन को आप एक एग्जाम्पल के तरह से समझ सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है, होटल में जाता है, ठीक है, तो होटल वालों से पूछता है खाने के बारे में, ठीक है, और उसके रेट के बारे में। तो होटल का एक व्यक्ति ने कहा कि अगर आप सब्जी लेते हैं, ठीक है, सब्जी लेते हैं और उसके साथ में आप जब रोटी लेते हैं तो आपको कुल रुपए देना पड़ेगा पचास, ठीक है। मतलब सब्जी के साथ में आप कितना भी रोटी खा लीजिए उसका फिक्स रेट है पचास रुपये। और कहता है कि अगर आप इन दोनों के अलावा अगर आप कुछ और भी खाते हैं तो उसका आपको प्लस में रुपए देने पड़ेंगे, ये चीज़ उसने कहा है, ठीक है। तो यही काम सेम यहाँ पर इस क्वेश्चन में है। इसमें क्या है कि एक छात्रावास का मासिक व्यय एक भाग नियत है, ठीक है। नियत का मतलब क्या है कि इसका जो छात्रावास के मासिक आय जो व्यय है उसका एक भाग तो नियत है, ठीक है। और उसके बाद से कह रहा है कि अगर मान लीजिए कोई भी स्टूडेंट है, इसके अलावा अगर वो एक्स्ट्रा कुछ खाता है तो उसके लिए उसको अलग से रुपए देना पड़ेगा। तो इसमें क्या है कि एक विद्यार्थी है जो कि बीस दिन का भोजन करता है, ठीक है, तो बीस दिन का भोजन करता है तो नियत में से मतलब कि यहाँ पर देखिए ये वाला पचास रुपये इसका क्या है, नियत है, फिक्स है। अब इसके अलावा जो और भी अगर खाएगा तो उसमें और भी ऐड करना पड़ेगा। तो वही काम यहाँ पर है, जो नियत है वो तो आपका नियत है, उसके बाद से ये बीस दिन का भोजन किया है तो ये वाला उसके साथ में जुड़ जाएगा, तब जाके उसको एक हज़ार रुपये देना पड़ता है यहाँ पर, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे करेंगे, यहाँ पर क्या है, नियत व्यय और प्रतिदिन के भोजन का मूल्य हमें ज्ञात करना है। तो लिखेंगे कि माना इस तरह से लिखेंगे माना नियत व्यय मतलब कि फिक्स जो रुपए है वो नियत व्यय बराबर में एक्स रुपये, ठीक है। इसमें दिया नहीं है कि कितना है इसलिए हम मान लेते हैं। उसके बाद से प्रतिदिन के भोजन का मूल्य, तो भोजन तो हमने मान लिया वाई है, ठीक है। अब इसके बाद से क्या कह रहा है कि जब एक विद्यार्थी 20 दिन तक भोजन करता है, मतलब कि ये 20 दिन तक क्या है, एक्स्ट्रा वाला, तो हम क्या करेंगे कि इस नियत वाले में एक्स्ट्रा वाला को जोड़ देंगे। तो नियत हमारा क्या है, एक्स है, तो ये हमने एक्स कर दिया, प्लस में एक्स्ट्रा कितना है, तो ये 20 दिन, तो प्रतिदिन को हमने एक दिन को हमने वाई माना है तो 20 दिन को 20 वाई मान लेंगे, ठीक है। तो इसको इस सबको मिलाकर उसे महीने का कितना देना पड़ता है, एक हज़ार, तो एक हज़ार हमने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये वाला आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी तरह से सेकंड वाला भी देख लेते हैं। तो सेकंड वाला जो लड़का है वो भी क्या करता है, वो 26 दिन तक एक्स्ट्रा में खाया है, ठीक है। तो जो नियत है वो एक्स है और उसके बाद से 26 दिन तक वो और खाया है, तो उसमें लिख देंगे छब्बीस वाई। अब इसके बाद से महीने का वो कितना दिया है, ग्यारह सौ अस्सी रुपये दिया है वो, ठीक है। बस आ गया इतना। अब इसके बाद से क्या करें, इसको विलोपन विधि से हल कर देंगे। कैसे, ये एक्स ये एक्स दोनों समान है तो इसमें कुछ नहीं करना है, चिन्ह को बस बदल देना है, ठीक है। प्लस है तो माइनस कर दिया। अब इससे ये कट जाएगा। अब ये माइनस का छब्बीस में से बीस को घटाएंगे तो माइनस का छः वाई। अब इस ग्यारह सौ अस्सी में से ग्यारह सौ घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी हो जाएगा, वो भी माइनस का। तो इस माइनस ये माइनस करता हूँ, तो वाई बराबर में एक सौ अस्सी बटे में छः, तो ये वाई बराबर में तीस हो जाएगा, ठीक है। तो प्रतिदिन का जो भोजन का मूल्य है वो तीस रुपये आ गया। अब इसके बाद से क्या करेंगे, नियत वाला है उसको भी निकाल लेते हैं कि वो फिक्स कितना है, आप खाइए या ना खाइए आपको एक हज़ार में से कितना देना पड़ेगा, ठीक है। तो वो निकालते हैं। तो y को हम क्या करें, समीकरण एक या दो किसी में भी रख देते हैं, तो x प्लस में बीस, अब y के स्थान पर तीस रख देते हैं, तो तीस बराबर में एक हज़ार। अब ये x प्लस में ये दो तीन छः सौ हो जाएगा और ये हो जाएगा एक हज़ार। तो छः सौ को उधर ले जाएंगे तो कितना, एक हज़ार में छः सौ घटाएंगे तो बराबर में चार सौ आ जाएगा, ठीक है। तो मतलब इसका ये हुआ दोस्तों कि नियत जो व्यय है वो चार सौ है, ठीक है। तो चार सौ रुपये इसका फिक्स है और जो एक्स्ट्रा में खाएंगे वो तीस रुपये के हिसाब से पर डे पर डे उसको जोड़कर उसके बाद से लिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये आपका आ गया, बस यही आपका आंसर हो गया। अगला देखते हैं। अब देखिए दोस्तों ये आपका चौथा का दूसरा है, ठीक है, चौथा का सेकंड वाला है। इसमें क्या करना है, सबसे पहले नीचे देखेंगे कि वह भिन्न ज्ञात, मतलब कि भिन्न हमें ज्ञात करना था। भिन्न कैसा होता है, तो ये अंश अपान हर को तो भिन्न कहते हैं, जैसे कि ऊपर होता है अंश, ठीक है, और नीचे होता है हर, तो यही तो होता है भिन्न। तो हम क्या करते हैं कि मान लेते हैं, माना अंश बराबर में x और हर बराबर में y, ठीक है। तो हमारा भिन्न कौन सा तैयार हो जाएगा, तो हमारा जो भिन्न बनेगा वो कुछ इस तरह से बन जाएगा, x अपान में y, इसी तरह तो बनेगा। अब क्या कर रहा है कि इसी का हमें मान ज्ञात करना है, ठीक है, तब हमारा पूरा पूरा आएगा। तो इसमें देखिए क्या कर रहा है कि एक भिन्न एक बटा तीन हो जाता है जब उसके अंश में एक घटाया जाता है, ठीक है। तो अंश आपका यक्स है तो इसमें एक घटाना पड़ेगा, तो एक्स में से एक को घटा देंगे। अब देखिए हर में कुछ नहीं करना है तो हर को हम इस तरह से उतार देंगे, तो ये कितना हो जाता है एक बटा तीन हो जाता है, तो एक बटा तीन हमने लिख दिया, बस ये आपका हो गया। अब क्या करिए, तिरछा तिरछा गुणा कर दीजिए, तो ये इसके साथ, तो तीन एक्स माइनस में तीन बराबर में ये वाला इसके साथ, तो ये हो जाएगा वाई। अब क्या करेंगे कि तीन एक्स को और वाई को इधर कर देंगे, तो तीन एक्स ये वाई प्लस में माइनस का वाई, तीन को इधर कर देंगे तो प्लस में हो जाएगा तीन, ये आपका समीकरण एक हो गया, ठीक है। अब इसके बाद से क्या करेंगे, अब सेकेंड वाले को, इसमें क्या है घटाया जाता है और वह एक बटा चार हो जाता है जब हर में आठ जोड़ा जोड़ दिया जाता है, ठीक है। अब ये सेकंड कंडीशन है, इसमें क्या कर रहा है कि हर में आठ जोड़ना है, मतलब कि अंश को हम चुपचाप ऐसे उतारे रहेंगे और हर में आठ को जोड़ देंगे, तब ये कितना हो जाता है एक बटा चार, एक बटा चार हो जाता है, ठीक है। बस इसी को थोड़ा सा इधर उधर करके इसमें लिख रखा है, ठीक है। तो अब इसको तिरछा तिरछा गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा चार एक्स, इसका गुणा इसमें करेंगे तो बराबर में y प्लस में आठ, तो ये चार एक्स इसको हम इधर करेंगे तो माइनस का y, आठ को हम इधर ही रखेंगे, ये आपका समीकरण दो हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। अब क्या करेंगे, इस दोनों समीकरण को हम विलोपन विधि से हल कर लेंगे। तो देखिए इसमें क्या करना होता है विलोपन विधि में कि कोई एक बराबर होना चाहिए। सबसे पहले इसको लिख लेते हैं, समीकरण एक को यहाँ लिख लेते हैं तीन एक्स माइनस का वाई बराबर में तीन, ठीक है। अब सेकेंड वालों को चार एक्स माइनस का वाई बराबर में आठ। अब इसको क्या करेंगे, चिन्ह को बदल लेंगे। देखिए चिन्ह को कब बदलेंगे, जब देखेंगे कोई एक बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पर तीन एक्स, ये चार एक्स, ये दोनों बराबर नहीं है लेकिन ये वाला बराबर है, ये माइनस ये माइनस, ठीक है, वाई वाई। तो इसको ये प्लस कर देंगे और ये माइनस कर देंगे, ये भी माइनस कर देंगे, तो इससे ये कट जाएगा। अब ये क्या हो जाएगा, ये चार एक्स में से तीन एक्स घट गया तो माइनस का एक्स, अब इसमें से आठ में से तीन घट जाएगा माइनस का पाँच, इससे ये तो एक्स बराबर में पाँच आ गया, हो गया इतना। अब इसमें क्या करेंगे, एक्स के मान को हम समीकरण एक में या फिर दो में कहीं पर भी रख सकते हैं। चलिए इसी में रख दे रहे हैं, तो ये हो जाएगा चार गुणे में पाँच बराबर, ये माइनस का वाई है तो माइनस का वाई अब बराबर लगाएंगे और, और यहाँ पर हो जाएगा आठ, ठीक है। अब क्या करेंगे कि इसको हम इधर कर देंगे तो चार पच्चीस बीस, बीस जब इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस का वाई बराबर में आठ माइनस में बीस, तो ये माइनस का वाई बराबर में क्या हो जाएगा माइनस का बारह, तो इससे कट जाएगा, तो ये आपका क्या आ जाएगा वाई बराबर में बारह।
तो इस तरह से आपका भिन्न जो बनेगा वो क्या हो जाएगा, x बराबर पाँच, तो x के बराबर में पाँच रख देंगे, बटे में y के बराबर में बारह रख देंगे, यही आपका भिन्न तैयार हो जाएगा। ठीक है, इसी को निकालना था बस। चलिए अगला देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फोर का थर्ड क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसमें क्या कह रहा है कि यश ने एक टेस्ट में चालीस अंक अर्जित किया है। ठीक है, उसके बाद से इसमें कंडीशन दे दिया है कि सही उत्तर पर उसे तीन अंक मिलते हैं, मतलब कि एक अगर उत्तर सही होता है तो उस पर तीन अंक मिल जाते हैं। और उसके बाद से कह रहा है कि अगर एक अंक गलत होते हैं, मतलब कि एक उत्तर अगर, एक प्रश्न अगर गलत होता है तो उस पर एक अंक काट लिया जाता है। तो इस हिसाब से उसको चालीस अंक प्राप्त हुए हैं। उसके बाद फिर दूसरा कंडीशन दे दिया है कि उसे सही उत्तर पर चार अंक, मतलब कि जब एक उत्तर उसका जब सही होता था तो उसे चार अंक मिल जाते थे, और उसके बाद से जब वही अगर एक उत्तर गलत हो जाता था तो दो अंक काट लिए जाते हैं। तो इस हिसाब से उसको पचास अंक मिले हैं। तो इसमें कह रहा है कि टेस्ट में कुल कितने प्रश्न थे, तो प्रश्नों की संख्या हमें इसमें बताना है। तो देखिए इसमें कंडीशन दिया है कि अगर एक उत्तर सही हुआ तो उसको तीन अंक मिलते हैं। तो हम अगर, अगर देखें कि कितने प्रश्न सही थे और कितने प्रश्न गलत थे, तो इन दोनों को जोड़ करके हम इसका बता सकते हैं कि कुल कितने प्रश्न थे। ठीक है, मतलब कि सही प्रश्न और गलत प्रश्न, इन दोनों को जोड़ करके हम बता सकते हैं कि कुल कितने प्रश्न थे। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, वही काम इसमें कर लेंगे। हम मान लेंगे कि माना सही प्रश्न, ठीक है, सही प्रश्न बराबर में हम मान लेते हैं एक्स, और उसके बाद से गलत प्रश्न, गलत प्रश्न बराबर हम मान लेते हैं वाई। ठीक है, अब इसके बाद से क्या करें कि अगर जब सही होता है तब उसको तीन अंक मिल जाते हैं। तो हमारे पास सही प्रश्न एक्स है, तो ये क्या हो जाएगा, इस पर हमें तीन अंक प्राप्त हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा तीन एक्स। उसके बाद से फिर क्या कह रहा है कि गलत पर जब गलत होता है तो उसमें से एक अंक काट लिए जाते हैं, तो मतलब कि इसमें से हमें एक अंक काट लेंगे, तो y के साथ में एक गुणा करके तो y हो जाएगा। इसके बाद से टोटल हमें चालीस अंक मिल जाते हैं, तो ये आपका समीकरण एक बन गया। अब दूसरा में क्या कर रहा है कि यदि उसे सही उत्तर पर चार अंक मिलते हैं, ठीक है, सही उत्तर पर चार अंक मिलते हैं, तो ये दूसरा कंडीशन है। यहाँ पर आप लिख दीजिएगा कि प्रथम, प्रथम शर्तानुसार, उसके बाद से यहाँ पर द्वितीय शर्तानुसार। अब इसके बाद से क्या करेंगे, द्वितीय शर्तानुसार क्या करें कि उससे सही उत्तर पर चार अंक मिलते हैं, तो ये हो जाएगा चार एक्स। और काट कितने लेते हैं, दो अंक काट लेते हैं जब गलत होता है, तो माइनस में इसमें से दो अंक काट लेते हैं तो दो आई, तो उसके बाद से उससे पचास अंक मिलते हैं इसके बावजूद भी, तो ये आपका समीकरण दो हो गया। अब इसे हम विलोपन विधि से हल कर देंगे। तो इसमें क्या करेंगे, किसी एक को बराबर करना होता है। यहाँ पर यह है दो वाई, तो यहाँ भी हम दो वाई कर दे तो काम बन सकता है, ठीक है। तो हम इसमें दो से गुणा कर देंगे, तो जब दो से गुणा करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, छः एक्स माइनस का दो वाई बराबर में ये चालीस दूना अस्सी हो गया। अब इसके बाद से ये वाला चार एक्स माइनस में दो वाई बराबर में पचास, अब इसको हम हल कर देंगे तो ये दोनों बराबर है, तो ये प्लस, यहाँ माइनस, यहाँ माइनस, ठीक है, विलोपन विधि से हल कर रहे हैं। अब ये छः एक्स में से चार एक्स गया तो दो एक्स बराबर में, अब इसको घटा देंगे तो आ जाएगा ये तीस, तो एक्स बराबर में दो से इधर जाएगा तो ये तीस बट्टे में दो हो जाएगा। अब इसे काट देंगे तो एक्स बराबर में पंद्रह हो गया, ठीक है। तो मतलब ये हुआ कि ये जो सही प्रश्न है वो पंद्रह है, ठीक है। अब x के मान को हम समीकरण एक या दो कहीं भी रख सकते हैं, दो में रख देते हैं, चार गुणे पंद्रह माइनस में दो वाई बराबर में यहाँ पर क्या है पचास, ठीक है। तो पंद्रह चौका साठ माइनस में दो वाई बराबर में पचास, इसको हम इधर कर देंगे तो माइनस का दो वाई बराबर में पचास माइनस में साठ, तो माइनस का, अब देखिए माइनस का दो वाई बराबर में घटा देंगे तो ये माइनस का दस हो जाएगा, इस माइनस ये माइनस कट गया तो ये y बराबर में दस बटे दो हो जाएगा, ठीक है। तो y बराबर में आपका आ जाएगा कितना, पाँच। तो लिख सकते हैं कि ये गलत स, गलत जो प्रश्न है वो पाँच है, सही प्रश्न पंद्रह है, तो कुल प्रश्न कितने हो जाएगा, पंद्रह पाँच बीस, ठीक है। बस यही आपका आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर चौथे का ये चौथा है, ठीक है। तो इसमें क्या कह रहा है कि एक राजमार्ग पर दो स्थान ए और बी है, ठीक है, जो कि सौ किलोमीटर की दूरी पर है। मतलब कि ये जो आपका पहला स्थान है ए, ये दूरी है बी के, ठीक है। ये पहला स्थान से जब दूसरे स्थान पर जाना होगा तो इन दोनों के बीच की जो दूरी है वो दिया है सौ किलोमीटर, ये है, ठीक है। अब इसके बाद से कह रहा है कि एक कार ए से, मतलब कि एक कार यहाँ ए से, ये आपका कार है ए से, और उसके बाद से क्या कह रहा है तथा दूसरी कार बी से एक ही समय पर चलना प्रारंभ करती है। दूसरी कार यहाँ बी से एक ही समय पर चलना प्रारंभ करती है। यदि ये कार भिन्न भिन्न चाल से एक ही दिशा में चलती तो पाँच घंटे पश्चात मिलती है। मतलब ये कार जो है वो एक ही दिशा में या फिर इधर ही जाएगा या फिर इधर ही जाएगा, ठीक है, दोनों एक ही दिशा में चल रहे हैं। तो मान लेते हैं कि ये कार इधर चला जा रहा है, ठीक है, तो ये कार भी तो इधर ही जाएगा, तो ये इधर चला गया इस तरह से, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसमें दोनों कारों की चाल बताना है, मतलब कि ये वाला चाल और इस कार की चाल, एक कार की चाल और बी कार की चाल हमें बताना है, ठीक है। अब इसके बाद से क्या कर रहा है कि ये वाला हम देख रहे हैं कि इसका जो चाल बताना है वो 100 किलोमीटर के रेंज में ही बताना है। तो हम देख रहे हैं ये वाला तो एक्स्ट्रा चला गया, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक के बीच की दूरी 100 किलोमीटर हो जा रही है, लेकिन ये जो ये वाला कार है ये तो एक्स्ट्रा चला गया। हमें क्या करना है कि इसी में बताना है। तो हम क्या करेंगे कि इस वाले में ये वाला इसकी जो चाल है इसमें हम इस वाले को घटा देंगे। देखिए कैसे, जैसे कि मान लेते हैं चाल हमें बतानी है तो माना माना पहली कार की चाल एक्स है, ठीक है। अब दूसरी कार की चाल ये हमने वाई मान लिया, हो गया इतना। अब इसके बाद से कह रहा है कि पाँच घंटे पश्चात मिलती हैं, ठीक है, ये वाला पहले कंडीशन पे ये पाँच घंटे पश्चात मिलती हैं। तो आपको एक चीज़ पता होगा, दूरी बराबर क्या होता है, एक फॉर्मूला होता है कि दूरी बराबर चाल गुणे समय, ठीक है। तो चाल तो हमने क्या करा है, चाल हमने मान रखा है x, तो ये हो जाएगा x। समय कितना लग रहा है, पाँच घंटा, तो ये हमने पाँच, तो ये क्या हो गया, पहली चाल, पहली वाली कार के चाल का, ठीक है। तो पहली वाली मतलब कि ए के लिए ये मान निकला है क्या, बराबर में पाँच एक्स। अब बी के लिए भी निकाल लेते हैं, तो बी में क्या है, ये वाई है, चाल इसकी वाई है गुणे में समय ये भी पाँच ही घंटा है क्योंकि दोनों एक ही साथ मिलते हैं ना, तो ये हो जाएगा पाँच वाई, ठीक है। तो इस तरह से क्या करेंगे, ये वाला जो एक्स्ट्रा चला गया है बी वाला, मतलब कि वाई वाला, तो इसको हम घटाएंगे, तो ये पाँच एक्स माइनस का वाई, और कितने रेंज में बताना है, तो सौ किलोमीटर के ही रेंज में बताना है, तो ये सौ किलोमीटर। अब इसमें से क्या करें, इसको थोड़ा सा हल कर लेंगे, पाँच कॉमन हो रहा है तो कॉमन कर लेंगे, तो पाँच एक्स माइनस में वाई बराबर में सौ। अब इसको इधर कर देंगे तो एक्स माइनस में वाई बराबर में सौ बटे में पाँच, इसे काट देंगे तो एक्स माइनस में वाई बराबर में, अब देखिए ये हो जाएगा बीस, ठीक है। ये समीकरण एक हो गया आपका। अब इसके बाद से क्या करेंगे, दूसरा समीकरण भी यहीं से हम ज्ञात कर सकते हैं। अब देखिए दूसरा कंडीशन क्या कह रहा है द्वितीय शर्त से, तो इसमें कह रहा है कि यदि वे विपरीत दिशा में चलती हैं तो एक घंटे पश्चात ही मिल जाती हैं, ठीक है। जब विपरीत दिशा में चलती हैं तो फॉर्मूला यही वाला यहाँ पर लिख देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, चाल सामने क्या माना एक्स, तो ये हमने एक्स लिख दिया, गुणे में समय कितना लग रहा है इसमें, तो अब एक घंटा लग रहा है, तो एक, तो बराबर में क्या हो जाएगा, किसके लिए, पहली कार के लिए, तो ए के लिए हम कर देते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक्स। अब बी के लिए मतलब दूसरी कार के लिए हमने वाई माना है, समय एक घंटा लग रहा है, तो ये हो जाएगा वाई। अब इसके बाद से देखिए दूसरे कंडीशन में क्या है, एक चीज़ समझा दें आपको ये आपका ए कार है, ये आपका बी है, इसके बीच का जो रेंज है वो 100 किलोमीटर है, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कि दोनों एक ही दिशा में आ रहे हैं, दोनों सॉरी दोनों विपरीत दिशा में जा रहे हैं, मतलब कि ये वाला अगर इस दिशा में जा रहा है तो ये वाला इस दिशा में आ रहा है, ठीक है, मतलब कि दोनों एक दूसरे के विपरीत में हैं। तो इसमें क्या है, ये दोनों जब मिल रहे हैं तो ये क्या है, 100 किलोमीटर के अंदर ही मिल रहे हैं, तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसको प्लस कर देंगे। ये वाला 100 किलोमीटर के बाहर जा रहा था इसलिए हमने माइनस किया था, तो ये हो जाएगा x प्लस में y बराबर में 100 किलोमीटर, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये आपका समीकरण दो हो गया, अब इन दोनों को हल कर देंगे, तो ये x minus y, x minus में y बराबर में बीस है, बीस, x प्लस में y बराबर में सौ है। अब इसको कर देंगे क्या, माइनस, ये माइनस, ये प्लस है तो माइनस, यहाँ पर माइनस। अब ये दोनों आपस में कट जाएंगे, ये माइनस है ये माइनस, तो हो जाएगा माइनस का दो वाई। अब ये क्या हो जाएगा, माइनस का अस्सी, इससे कट जाएगा तो y बराबर में चालीस, ये आपका आ गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, y के मान को हम समीकरण एक या फिर दो कहीं पर भी रख सकते हैं, तो हम चलिए यहीं पर रख देते हैं। तो x माइनस में y के स्थान पर चालीस बराबर में बीस, इसको हम इधर कर देंगे तो x बराबर में ये बीस प्लस में चालीस बराबर में हो जाएगा कितना, साठ। तो x का मान साठ, y का मान चालीस, बस यही आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो इसकी चाल हमें पता चल गई कि पहली कार की चाल कितना थी, ये आपका साठ था, और दूसरे कार की चाल जो थी वो आपका चालीस था, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर चार का फिफ्थ नंबर है, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है कि एक आयत का क्षेत्रफल नौ वर्ग इकाई कम हो जाता है, ठीक है। इसके बाद से इसमें कंडीशन दे रखा है कि यदि उसकी लंबाई, ये कम कब होता है, जब उसकी लंबाई में पाँच इकाई कम कर दिया जाता है और उसके चौड़ाई में तीन इकाई बढ़ा दिया जाता है, तब इसका जो क्षेत्रफल है वो नौ वर्ग इकाई कम हो जाता है, ठीक है। उसके बाद से दूसरा कंडीशन दिया है कि यदि हम लंबाई को तीन इकाई बढ़ा दें और चौड़ाई को दो इकाई बढ़ा दें तब उसका जो क्षेत्रफल है वो सड़सठ वर्ग इकाई बढ़ जाता है। तो इसका हमें बीमा ज्ञात करना है। तो देखिए सबसे आसान तरीका क्या है कि इसमें हम पहले मान लेते हैं कि माना, देखिए इसको अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो इसमें आप एक चीज़ देखेंगे कि लंबाई में कह रहा है कि इतना हम मतलब कि कम कर दें और चौड़ाई में इतना हम बढ़ा दें, लेकिन ये इसमें नहीं दिया है कि इसकी लंबाई एक्चुअल में है कितना और चौड़ाई इसका कितना है, ठीक है, और ना ही दिया है कि क्षेत्रफल कितना है। तो हम यही तीनों को हम मान लेंगे कि माना लंबाई बराबर में x, ठीक है, और चौड़ाई बराबर में y, ठीक है। तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, तो क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, तो क्षेत्रफल आयत का क्षेत्रफल, ठीक है, आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, मतलब कि लंबाई एक्स चौड़ाई वाई, तो एक्स वाई हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद से लिख देंगे प्रथम शर्तानुसार, तो इसमें क्या करें, प्रथम शर्तानुसार पाँच इकाई कम कर दी जाए तो एक्स में पाँच इकाई कम करते हैं, तो अरे यार जब लंबाई में पाँच कम करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस में पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब जो चौड़ाई में क्या करें, चौड़ाई में तीन इकाई बढ़ा दी जाती है, तो चौड़ाई में तीन इकाई मतलब कि y प्लस में तीन कर दिया जाए, तब इसका कितना होता है, क्षेत्रफल नौ वर्ग इकाई कम हो जाता है। तो क्षेत्रफल एक्चुअल में कितना है, एक्स वाई है, ठीक है। अब इसमें से नौ कम हो जाता है। अब इसका इसमें गुणा कर दीजिए तो ये हो जाएगा एक्स वाई, फिर इसके साथ में प्लस में तीन एक्स माइनस में पाँच वाई, ये माइनस का पंद्रह बराबर में एक्स वाई माइनस का नौ। अब इससे ये कट गया। अब इसमें क्या हो जाएगा, इसको हम इधर कर देंगे तो तीन एक्स माइनस में पाँच वाई बराबर में ये क्या है, माइनस का नौ, माइनस का नौ। अब ये वाला माइनस पंद्रह है तो प्लस में पंद्रह, तो ये हो जाएगा तीन एक्स माइनस का पाँच वाई बराबर में छः। ये आपका समीकरण एक आ गया, ठीक है। अब दूसरा वाला भी हम कर लेते हैं। तो दूसरा में क्या है, यदि हम लंबाई में तीन इकाई जोड़ें और चौड़ाई में भी तीन इकाई जोड़ देना है, तो लंबाई मतलब एक्स, एक्स प्लस में तीन जोड़ना है ना, तो एक्स प्लस में तीन, ठीक है। और उसके बाद से वाई प्लस में दो, तब ये कितना सड़सठ हो जाता है। इसका जो क्षेत्रफल है वो सड़सठ हो जाता है, मतलब बढ़ जाता है। तो एक्स वाई प्लस में सड़सठ, ठीक है। अब इसका इसमें गुणा करिए तो हो जाएगा एक्स वाई और उसके बाद में प्लस में दो एक्स प्लस में तीन वाई, उसके बाद से प्लस में छः एक्स वाई प्लस में सड़सठ, इससे ये कट गया, ठीक है। तो ये दो एक्स प्लस में तीन वाई, इसको हम इधर ले जाके सड़सठ में से छः घटाएंगे तो आ जाएगा इकसठ। ये आपका समीकरण दो हो गया, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, विलोपन विधि से हल कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा तीन एक्स माइनस का पाँच वाई बराबर में छः, ये हो जाएगा दो एक्स प्लस का तीन वाई बराबर में इकसठ, ठीक है। अब देखेंगे कि इसमें कोई एक हमें बराबर करना होता है, या फिर इसको बराबर करिए या फिर इसको बराबर करिए। तो बराबर करने के लिए क्या करेंगे, इसमें हम अगर दो से गुणा कर दें और इसमें अगर हम तीन से गुणा कर दें तो ये छः छः में बदल जाएगा, ठीक है। तो चलिए कर देते हैं, ये हो जाएगा छः एक्स फिर माइनस में दस वाई बराबर में बारह, ठीक है। फिर इसमें भी छः एक्स प्लस में तीन तरीका नौ, नौ वाई बराबर में, अब इसमें भी तीन से करेंगे तो हो जाएगा तीन छः त्रि अट्ठारह, एक सौ तिरासी हो जाएगा। अब इसको हल कर लेते हैं, तो ये माइनस में, ये माइनस में, ये भी माइनस में, तो इससे ये कट जाएगा, तो ये हो जाएगा कितना उन्नीस, उन्नीस वाई, ये भी माइनस ये भी माइनस, तो माइनस में। अब इसको हम घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, ये घटेगा तो हो जाएगा एक एक सौ इकहत्तर हो जाएगा, ठीक है, वो भी माइनस में, तो इस माइनस ये माइनस कट जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा y बराबर में एक सात एक, और ये उन्नीस इसके नीचे आ जाएगा, इसे कट जाएगा तो क्या आ जाएगा बराबर में नौ, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्या आ गया, y बराबर में नाइन आ गया। अब नाइन को हम क्या करेंगे, समीकरण एक में रख देते हैं या फिर दो में भी आप रख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा तीन एक्स माइनस में पाँच गुणे नौ बराबर में छः, तो ये क्या हो जाएगा तीन एक्स माइनस में नौ पचे पैंतालीस बराबर में छः। अब इसको हम इधर कर देंगे तो ये हो जाएगा कितना तीन एक्स बराबर में ये पैंतालीस और छः कितना हो जाएगा इक्यावन, इक्यावन हो गया, ठीक है। तो ये x बराबर में इक्यावन बटे में तीन कर देते हैं, तो तीन से काटेंगे तो कितना हो जाएगा, तो x बराबर में जब तीन से काटेंगे तो तीन एक नम तीन, तीन सते इक्कीस, बस ये आपका x बराबर में सत्रह, y बराबर में ये आपका नौ, ठीक है। तो इसकी जो चौड़ाई होगी वो हो जाएगा कितना सत्रह, और उसके बाद से सॉरी लंबाई जो होगी सत्रह होगी, चौड़ाई उसका नौ हो जाएगा, और जो क्षेत्रफल होगा वो क्या है इन दोनों का गुणा करके हो जाएगा, ठीक है। सत्रह गुणे में नौ बराबर जितना भी आएगा आपका वही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आज का ये पूरा पूरा एक्सरसाइज हो गया खत्म। तो आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।